क्या दोस्तों आपको पता है हाल ही में वर्ल्ड टेलीविजन डे कब मनाया गया? जापान देश ने रक्षा को लेकर किस देश के साथ समझौता किया है? और डब्ल्यू एच ओ यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने कब तक टीबी को खत्म करने का लक्ष्य रखा है? ऐसे ही तेरह बड़ी खबरों को कवर करते हुए हमने आज का बोले तो 21 नवंबर का करंट अफेयर का वीडियो तैयार किया है। यह वीडियो लास्ट तक देखे। लास्ट में मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में देना है। और यदि आप पूरे मंथ की PDF File रीड करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दी है, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं। और अभी तक आपने हमारी GK 2020 चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, बाजू में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दीजिए, क्योंकि आने वाले हर एक वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। चलिए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। हाल ही में विश्व दूरदर्शन दिवस यानी कि वर्ल्ड टेलीविजन डे कब मनाया गया? दोस्तों प्रतिवर्ष वर्ल्ड टेलीविजन डे मनाया जाता है 21 नवंबर को, यानी कि आज ही वर्ल्ड टेलीविजन डे है। कब मनाया जाता है? 21 नवंबर को वर्ल्ड टेलीविजन डे। तो संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 17 दिसंबर 1996 को 21 नवंबर की तिथि को विश्व दूरदर्शन दिवस मनाने की घोषणा की थी। और संयुक्त राष्ट्र ने वर्ष 1996 में 21 और 22 नवंबर को विश्व के प्रथम विश्व टेलीविजन फोरम का आयोजन किया था। और इसीलिए दोस्तों 21 नवंबर को यह महत्वपूर्ण दिवस मनाया जाता है। और बात करते हैं टेलीविजन की, तो कुछ फैक्ट भी मैं आपके सामने रखता हूं कि भारत में कलर टीवी 1982 में पहुंचा। कब? 1982 में। और टेलीविजन का आविष्कार किसने किया? 13 अगस्त 1888 को स्कॉटलैंड में जन्मे जॉन लोगी बायर्ड ने। किसने? जॉन लोगी बायर्ड ने टेलीविजन का आविष्कार किया। और टेलीविजन के रिमोट कंट्रोल का आविष्कार किसने किया था? यूजीन पॉली ने टीवी के रिमोट का आविष्कार किया था। तो यह फैक्टर साइंस से जुड़े हुए हैं, वो आपको याद रखने हैं। और इसी तरह हर क्वेश्चन से जुड़े इंपॉर्टेंट फैक्ट मैं आपके सामने रखता हूं। हमारा यह तरीका आपको अच्छा लगता है लाइक करना मत भूलिएगा। दूसरा क्वेश्चन है स्क्रीन पर, मध्य अमेरिका के निकारागुआ के तट से टकराने वाले हरिकेन का नाम क्या था? दोस्तों हाल ही में मध्य अमेरिका के निकारागुआ के तट से एक हरिकेन टकराया, यानी कि तूफान टकराया, और इस तूफान का नाम है इओटा। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है, क्या नाम है? इओटा, जो हाल ही में यह मध्य अमेरिका के निकारागुआ में टकराया। तो 16 नवंबर 2020 को हरिकेन इओटा मध्य अमेरिका के निकारागुआ के तट से टकराया और श्रेणी फाइव के हरिकेन के रूप में विकसित हो गया। यानी कि कैटेगरी फाइव में यदि कोई भी हरिकेन परिवर्तित हो जाता है तो वो सबसे खतरनाक बन जाता है और इसकी जो वायु की रफ्तार है वो 250 किलोमीटर से भी अधिक की हो जाती है। यानी कि यह दोस्तों काफी भयानक हरिकेन था, तूफान था। तो हरिकेन इयोटा को गंभीर श्रेणी में सूचीबद्ध किया गया है, जिसमें वायु की गति दो सौ बावन किलोमीटर प्रति घंटे या इससे अधिक की होती है। इसे दोस्तों बोलते हैं कैटेगरी फाइव का यह हरिकेन। और अटलांटिक हरिकेन मौसम की अवधि 1 जून से 30 नवंबर के मध्य है, जो अटलांटिक महासागर, कैरेबियन सागर और मेक्सिको की खाड़ी को कवर करता है। यानी कि अब november month पूर्ण होने की कगार पर है, तो दोस्तों यह हरिकेन भी खत्म हो जाएंगे। चलिए तीसरा क्वेश्चन, जापान ने किस देश के साथ पारस्परिक संपर्क समझौते नामक समझौते पर हस्ताक्षर किए? हाल ही में दोस्तों ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री स्कॉट मॉरिसन ने जापान देश का दौरा किया और हाल ही में जापान ने ऑस्ट्रेलिया देश के साथ पारस्परिक संपर्क समझौते नामक समझौते पर हस्ताक्षर किए। किसने? ऑस्ट्रेलिया और जापान देश ने। तो जापान और ऑस्ट्रेलिया ने दक्षिणी चीन सागर में और प्रशांत द्वीप देशों में चीन के बढ़ते प्रभाव का मुकाबला करने के लिए एक लैंडमार्क रक्षा समझौते पर हाल ही में हस्ताक्षर किए हैं। और यहां आप देख सकते हैं, यहां ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री स्कॉट मॉरिसन और जापान के प्रधानमंत्री योशिहिदे सुगा ने इस पर सिग्नेचर किए। तो जापानी प्रधानमंत्री योशिहिदे सुगा और ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री स्कॉट मॉरिसन द्वारा पारस्परिक संपर्क समझौते नामक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। और यहां बात करते हैं ऑस्ट्रेलिया और जापान की, तो आप मैप में देख सकते हैं ऑस्ट्रेलिया जो दक्षिणी गोलार्ध में हमारी पृथ्वी पर स्थित है, जिसकी कैपिटल का नाम है कैनबरा। ऑस्ट्रेलिया की करेंसी है ऑस्ट्रेलियन डॉलर और ऑस्ट्रेलिया के वर्तमान प्रधानमंत्री बोले तो स्कॉट मॉरिसन। और जापान देश की बात करें तो यहां आप मैप में देखिए कि यह जापान और जापान की कैपिटल का नाम क्या है? टोक्यो। जापान की करेंसी क्या है? येन। और जापान की संसद को क्या कहते हैं? डायट कहते हैं। और जापान के हाल ही में नए प्रधानमंत्री कौन बने? योशिहिदे सुगा, जिन्होंने शिंजो आबे का स्थान लिया। और जापान का यह फैक्ट भी जान लीजिए कि जापान के लोगों की औसत आयु बयासी वर्ष है, जो विश्व में सभी देशों की औसत आयु की तुलना में सर्वाधिक है। कितनी? 82 साल। दोस्तों यह इसकी एक औसत आयु है।
चौथा क्वेश्चन, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने कब तक क्षय रोग को समाप्त करने का लक्ष्य रखा है? दोस्तों हमारे वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने अगले 2030 तक, कब? 2030 तक वर्ल्ड टीबी को खत्म करने का लक्ष्य रखा है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है 2030। और हाल ही में यह क्वेश्चन सुर्खियों में क्यों आया? क्योंकि हमारे डॉक्टर हर्षवर्धन नई दिल्ली में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से क्षय रोग उन्मूलन भागीदारी बोर्ड की 33वीं बैठक को संबोधित कर रहे थे और डॉक्टर हर्षवर्धन ने भारत के टीबी हारेगा देश जीतेगा अभियान पर प्रकाश डाला और जिसका उद्देश्य स्थायी विकास लक्ष्यों के तहत 2025 तक क्षय रोग को समाप्त करना है। यानी कि हमारी केंद्र सरकार ने लक्ष्य रखा है कि हम टीबी को खत्म करेंगे 2025 तक, लेकिन वर्ल्ड, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का टारगेट है 2030 तक हम टीबी को खत्म करेंगे पूरे विश्व में से। और बात करते हैं यह टीबी की, तो प्रति वर्ष वर्ल्ड टीबी डे कब मनाया जाता है? 24 मार्च को, 24 मार्च को। और इस साल की थीम क्या रखी गई है? It's time and TB. और विश्व स्वास्थ्य संगठन ने यह लक्ष्य हासिल करने के लिए 2030 समय सीमा निर्धारित की है। भारत ने इस दिशा में अपने प्रयास बढ़ाकर 3 गुना कर दिए हैं, क्योंकि 2025 तक हमको इस लक्ष्य को पाना है। पांचवा क्वेश्चन, दिसंबर 2020 तक गरीब परिवारों के लिए मुफ्त इंटरनेट प्रदान करने का लक्ष्य किसने निर्धारित किया है? जी हां दोस्तों, एक ऐसा स्टेट बनने जा रहा है जो अपने बीपीएल परिवारों को मुफ्त में इंटरनेट प्रोवाइड करेगा। और उन्होंने माना है, इस राज्य की सरकार ने माना है कि मुफ्त इंटरनेट सेवा हर एक व्यक्ति का अधिकार होता है। और इस स्टेट का नाम है केरल राज्य, यानी कि केरल के मुख्यमंत्री पिनराई विजयन ने यह घोषणा की है। तो केरल सरकार ने केरला फाइबर ऑप्टिकल नेटवर्क का प्रोजेक्ट यानी कि के फोन द्वारा दिसंबर 2020 तक गरीब परिवारों, सार्वजनिक कार्यालयों के लिए मुफ्त इंटरनेट प्रदान करने का लक्ष्य निर्धारित किया है। किस राज्य ने? केरल राज्य की सरकार ने। और इस परियोजना का लक्ष्य गरीबी रेखा से नीचे यानी कि बिलो पॉवर्टी लाइन जीवन जीने वाले 20 लाख से अधिक परिवारों को मुफ्त उच्च गति के इंटरनेट की सुविधा प्रदान करना है। और इसीलिए केरल में तकरीबन 2000 वाईफाई हॉटस्पॉट भी लगाए गए हैं। और केरला ने यह दोस्तों हाई स्पीड इंटरनेट सेवा प्रोवाइड करने का हाल ही में लक्ष्य तय किया है। और इस आ, नाम क्या है? तो के फोन यानी कि केरला फाइबर ऑप्टिकल नेटवर्क के जरिए दोस्तों यह सेवा प्रोवाइड की जाएगी। और यहां लिखा है इंडियाज फर्स्ट डिजिटल स्टेट भी बन जाएगा केरल राज्य। और बात करें केरल की तो मैप में देख सकते हैं दक्षिण में स्थित यह केरल राज्य।
केरल की कैपिटल का नाम है तिरुवनंतपुरम, केरल की मुख्य भाषा है मलयालम और केरल के राज्यपाल है आरिफ मोहम्मद खान, तो केरल के मुख्यमंत्री है पिनराई विजयन। और दोस्तों साइलेंट वैली नेशनल पार्क वो भी केरल में स्थित है। तो यह फैक्ट के अलावा कुछ आज मैं आपको नया दिखाने वाला हूं कि अनामुदी केरल की सबसे ऊंची चोटी है जिसकी ऊंचाई दो हज़ार छह सौ पंचानवे मीटर है और केरल भारत का सबसे कम करप्ट राज्यों में से एक है। केरल भारत के इक्यानवे प्रतिशत रबर का उत्पादन करता है और जीवन दर भी केरल की भारत में सबसे अधिक है, तकरीबन 77 वर्ष जीवन दर है केरल राज्य की। तो यह नया फैक्ट याद रख लीजिए। छठा क्वेश्चन, बिहार में नवनिर्वाचित सत्रहवीं विधानसभा में प्रोटेम स्पीकर किसे नियुक्त किया गया? दोस्तों बिहार में हाल ही में चुनाव संपन्न हुआ और विधानसभा का गठन किया जा रहा है। तो सबसे पहला स्टेप होता है प्रोटेम स्पीकर, और प्रोटेम स्पीकर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी को। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है जीतन राम मांझी। तो बिहार में पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी को नवनिर्वाचित सत्रहवीं विधानसभा में प्रोटेम स्पीकर नियुक्त किया गया है। और प्रोटेम स्पीकर की नियुक्ति कौन करते हैं? उस राज्य के राज्यपाल। तो बिहार के राज्यपाल फागू चौहान ने राजभवन में आयोजित एक समारोह में श्री जीतन राम मांझी को पद की शपथ दिलाई। यानी कि प्रोटेम स्पीकर को शपथ कौन दिलाते हैं? उस राज्य के राज्यपाल। और हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा पार्टी के अध्यक्ष जीतन राम मांझी गया जिला के इमामगंज विधानसभा क्षेत्र से चुनाव जीतकर आए हैं। यानी कि वो किस जिले? तो कि गया जिले के इमामगंज विधानसभा क्षेत्र से चुनाव जीतकर आए हैं। और श्री जीतन राम मांझी 23 नवंबर से शुरू हो रहे विधानसभा सत्र के दौरान 23 और 24 तारीख को नवनिर्वाचित विधायकों को विधानसभा सदस्य के रूप में शपथ दिलाएंगे। सातवां क्वेश्चन, और जी हां दोस्तों बिहार की बात आई तो बिहार से जुड़ा हुआ मैंने आपको एक यूनिक वीडियो प्रोवाइड किया है। और इस वीडियो में क्या बात है, तो जनवरी 2020 से लेकर नवंबर 2020 तक कौन-कौन सी घटनाओं के कारण बिहार राज्य सुर्खियों में रहा, ऐसा ही एक यूनिक वीडियो बनाया है। जिस तरह मैंने आपको उत्तर प्रदेश का दो पार्ट वीडियो प्रोवाइड किया, इसी तरह उत्तर प्रदेश के बाद अब मैंने बिहार का वीडियो बनाया है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, देख लीजिएगा। सातवां क्वेश्चन, विजयनगर किस राज्य का इकतीसवां जिला बना?
दोस्तों विजयनगर, जिसे एक ऐतिहासिक नगरी के नाम से भी जाना जाता है, वो विजयनगर कर्नाटक राज्य का इकतीसवां जिला बन गया है। किस राज्य का? कर्नाटक राज्य का। लेकिन कोई भी जिले का विभाजन किया जाता है तो किसी और जिले को काट कर किया जाता है। तो हाल ही में बेल्लारी डिस्ट्रिक्ट में से यह विजयनगर डिस्ट्रिक्ट का गठन किया गया है, यानी कि रचना की गई। तो हाल ही में कर्नाटक मंत्रिमंडल ने मौजूदा बेल्लारी जिले से विजयनगर को अलग करने और एक नया जिला बनाने की दशकों पुरानी मांग को मंजूरी दे दी है। और अब विजयनगर कर्नाटक का इकतीसवां जिला बन गया। और विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की बात करें तो चौदहवीं शताब्दी में संगम वंश के दो राजकुमार हरिहर और बुक्का द्वारा कृष्णा तथा तुंगभद्रा नदियों के बीच एक स्वतंत्र राज्य के रूप में इसकी स्थापना की गई थी। तो विजयनगर दोस्तों किस वंश का वहां शासन था? संगम वंश का वहां शासन था। और दो राजकुमार हरिहर और बुक्का राय, वो इतिहास से जुड़ी हुई घटना है, वो भी याद रख लीजिए। आठवां क्वेश्चन, हाल ही में सुर्खियों में रहे सुदीप त्यागी का संबंध किस खेल से है? सुदीप त्यागी जिन्होंने हाल ही में संन्यास लेने की घोषणा की है, यानी कि सुदीप त्यागी का संबंध क्रिकेट से है। और यहां आप देख सकते हैं सुदीप त्यागी को। तो भारतीय क्रिकेटर सुदीप त्यागी ने क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से संन्यास लेने की घोषणा की है। और 33 वर्षीय तेज गेंदबाज ने भारत के लिए चार वनडे और एक टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच खेला है और वो आईपीएल में भी खेल रहे थे। तो आईपीएल में 14 मैचों में चेन्नई सुपर किंग्स और सनराइजर्स हैदराबाद के लिए भी प्रदर्शन किया था, जिन्होंने हाल ही में क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से संन्यास लेने की घोषणा की है। नाम मत भूलिएगा, सुदीप त्यागी। नवा क्वेश्चन, विश्व दर्शन दिवस प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? वर्ल्ड फिलोसॉफी डे प्रति वर्ष मनाया जाता है नवंबर माह के तीसरे गुरुवार को। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है नवंबर माह के तीसरे गुरुवार को यह वर्ल्ड फिलोसॉफी डे मनाया जाता है। तो साल 2005 में यूनेस्को के जनरल कॉन्फ्रेंस ने प्रत्येक वर्ष नवंबर महीने के हर तीसरे गुरुवार को विश्व दर्शन दिवस मनाए जाने की घोषणा की थी 2005 में यूनेस्को ने। इस वर्ष विश्व दर्शन दिवस 19 नवंबर 2020 को मनाया गया और यह दिवस अकादमिक आदान प्रदान को प्रोत्साहित करता है और वैश्विक मुद्दों के समाधान में दार्शनिक ज्ञान के योगदान पर प्रकाश डालता है। और यहाँ आप देख सकते हैं हमारे एक विश्व के जाने माने फिलोसोफर जिसका नाम है सोक्रेटिस। क्या सोक्रेटिस हमारे वर्ल्ड के एक महान फिलोसोफर थे, दार्शनिक थे। दसवां क्वेश्चन, भारत के परम सिद्धि को विश्व के सबसे शक्तिशाली सुपर कंप्यूटरों में कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? हमारा भारत का एक जाना माना दोस्तों सुपर कंप्यूटर है परम सिद्धि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, और हाल ही में विश्व के सबसे शक्तिशाली सुपर कंप्यूटरों में यह तिरसठवें स्थान पर रहा, 63वें स्थान पर। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है 63। तो उच्च प्रदर्शन computing artificial intelligence super computer Param Siddhi ने दुनिया के शीर्ष 500 सबसे शक्तिशाली गैर वितरित कंप्यूटर सिस्टम में तिरसठवीं रैंक हासिल की है। ग्यारहवां क्वेश्चन, 2030 तक नई गैसोलीन और डीजल कारों की बिक्री पर प्रतिबंध कौन लगाएगा? 2030 तक नई गैसोलीन और डीजल कारों की बिक्री पर ब्रिटेन देश प्रतिबंध लगाने जा रहा है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है ब्रिटेन देश। तो ब्रिटेन 2030 तक नई गैसोलीन और डीजल कारों की बिक्री पर प्रतिबंध लगा देगा। हाइब्रिड वाहनों को 2035 तक बेचा जा सकता है। इसके अलावा ब्रिटेन ने 2050 तक अपने कार्बन उत्सर्जन को शून्य पर कम करने के लिए प्रतिबद्धता व्यक्त की है और इसीलिए ब्रिटेन ने यह कदम उठाया है। बारहवां question, Reserve Bank of India ने किस बैंक पर 30 दिवसीय मॉरेटोरियम लागू किया? दोस्तों 30 दिवसीय मॉरेटोरियम आरबीआई ने लागू किया है लक्ष्मी विलास बैंक पर। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है लक्ष्मी विलास बैंक। और यह डिसीजन आरबीआई ने क्यों लिया? लक्ष्मी विलास बैंक को वित्तीय वर्ष 2020-21 की पहली तिमाही में 112 करोड़ रुपए और दूसरी तिमाही में तीन सौ सत्तानवे करोड़ रुपए का घाटा हुआ था और यह बैंक विगत तीन वर्षों से लगातार घाटे का सामना कर रहा है, जिससे बैंक का नेटवर्थ प्रभावित हुआ है और इसीलिए आरबीआई ने यह महत्वपूर्ण कदम उठाया है। और यहां एक शब्द आया मॉरेटोरियम। मॉरेटोरियम है क्या? तो आरबीआई ने चेन्नई स्थित लक्ष्मी विलास बैंक पर 30 दिवसीय मॉरेटोरियम लागू किया है, जिसका अर्थ है केंद्रीय बैंक द्वारा लक्ष्मी विलास बैंक की दैनिक गतिविधियों पर कुछ प्रतिबंध लगा दिए गए हैं। यानी कि एक दिन में आप पच्चीस हजार रुपये नकद निकाल सकते हैं। तेरहवां क्वेश्चन, माया सेंडू ने किस देश के राष्ट्रपति पद का चुनाव जीत लिया? माया सेंडू ने हाल ही में माल्डोवा, माल्डोवा देश के राष्ट्रपति पद का चुनाव जीत लिया है। और ये आप देख सकते हैं माया सेंडू को। तो माया सेंडू ने हाल ही के चुनावों में इगोर डोडन को हराकर माल्डोवा का राष्ट्रपति चुनाव जीत लिया है।
और माया सेंडू ने डोडन के 42.2 प्रतिशत की तुलना में सत्तावन पॉइंट सात प्रतिशत वोट हासिल किए और वो बन गई है माल्डोवा देश की नई राष्ट्रपति। तो माल्डोवा की कैपिटल का नाम क्या है? चियनुआऊ। चियनुआऊ माल्डोवा की कैपिटल और करेंसी है माल्डोवन लियू। माल्डोवन लियू माल्डोवा देश की करेंसी। और अब बात करते हैं लास्ट वीडियो के क्वेश्चन की। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था, एशिया की पहली सौर ऊर्जा संचालित कपड़ा मिल कहां खोली गई? महाराष्ट्र राज्य में। और महाराष्ट्र राज्य के किस जिले में खोली गई वो कई दोस्तों ने डिटेल में बताया है। बहुत बढ़िया कमेंट हमको मिली, इसलिए आप सभी को बहुत बहुत थैंक यू। उनमें से कुछ सब्सक्राइबर फ्रेंड के नाम लेना मैं चाहूंगा, वो है अश्विन परमार फ्रॉम नडियाद से। अश्विन परमार, आपका आंसर बिल्कुल सही। आर के दबंग राजस्थान अलवर के बसाई बलन से। मोहन वाजा, उन्होंने भी इस क्वेश्चन का सही आंसर दिया। और वाला संजय, बिल्कुल सही आंसर। जनरल नॉलेज एजुकेशन नामक कोई सब्सक्राइबर फ्रेंड है, उनका आंसर सही। और धरती बारैया फ्रॉम खंभात गुजरात से है, उन्होंने भी इस क्वेश्चन का सही आंसर दिया। राजेश गुजराती, सोलंकी मनोज फ्रॉम गुजरात सुरेंद्रनगर से, भावना रोहित फ्रॉम गुजरात नडियाद से, हिरेन आसोडिया फ्रॉम गुजरात जूनागढ़, नीलेश पाटनवाड़िया फ्रॉम वडोदरा और करण सथवारा, आपका आंसर बिल्कुल सही। सैमुअल नीनामा फ्रॉम दाहोद से। और भी सब्सक्राइबर फ्रेंड है कल्पेश परमार, कृति राणा, किशन महाराज, बारैया विपुल कुमार और विश्व मेवाड़ा। आप सभी दोस्तों को सही आंसर देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और आज के वीडियो का क्वेश्चन ए रहा स्क्रीन पर, सुल्तान फतेह अली खान साहब किसका पूरा नाम था? सुल्तान फतेह अली खान साहब किसका पूरा नाम था? यहाँ चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर और सही आंसर देना है नीचे कमेंट बॉक्स में। आंसर देना मत भूलिएगा। और वीडियो अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है तो लाइक कीजिए और आपके दोस्तों को फेसबुक, व्हाट्सएप या टेलीग्राम के जरिए इस वीडियो की लिंक शेयर करना मत भूलिएगा। बस छोटी सी उम्मीद के साथ आज का वीडियो यहीं खत्म करते हैं। फिर मिलेंगे नए करंट अफेयर वीडियो के साथ। तब तक के लिए टेक केयर एंड जय हिंद।